अयोध्या पांचवें दीपोत्सव पर 3 नवंबर की शाम 32 घाटों पर सजाए गए 9,51,000 दीपक एक अहम आकर्षण का केंद्र होंगे। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय प्रशासन ने राम की पौड़ी पर दीप बिछाने का काम को अंतिम रूप दे दिया है। 32 घाटों पर विश्वविद्यालय परिसर के कई विभाग, महाविद्यालय, स्वयंसेवी संस्थाएं और इंटर कॉलेज के शिक्षक और छात्र बतौर वॉलंटियर शामिल किए गए हैं।
3 नवंबर को इनमें तेल डालने के साथ 9,51,000 दिए जलाने का लक्ष्य है। हर एक वॉलंटियर को 75 दीप जलाने हैं। विश्वविद्यालय के नोडल अधिकारी डॉक्टर शैलेंद्र वर्मा ने बताया कि वॉलंटियर के लिए बसों का इंतजाम किया गया है। कोविड-19 के प्रोटोकॉल के साथ उन्हें दीप जलाने को कहा गया है। साथ ही बिना आईडी कार्ड के किसी को घाट पर प्रवेश नहीं मिलेगा। गिनीज WORLDRECORD के टाइम कंसल्टेंट निश्चल बोर्ड ने बताया कि रिकॉर्ड के लिए हर दीपक को कम से कम 5 मिनट तक समान जलना होता है। एक ड्रोन के जरिए हम दीपकों की गिनती करते हैं और दूसरा ड्रोन दीपक के जलने और ना जलने की हमें विजुअल जानकारी देता है। Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पहले ही शहर के प्रत्येक मठों और मंदिरों में प्रसाद और दिए भेज दिए हैं। योगी आदित्यनाथ ने कथित तौर पर यह घोषणा की कि अयोध्या में दीपोत्सव के हिस्से के रूप में 9 लाख दिए जलाए जाएंगे। साथ ही दीपोत्सव के 5वें संस्करण में हिंदू महाकाव्य रामायण पर आधारित झांकी भी शामिल होगी।
देश और दुनिया का एक महत्वपूर्ण आयोजन हो चुका है। अयोध्या में इस वर्ष दीपोत्सव पर 9 लाख दीपक प्रज्वलित होंगे। ये 9 लाख उन घरों का प्रतीक है जिन्हें प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी में गृह प्रवेश अब तक कराया जा चुका है। हमारा प्रयास होना चाहिए कि प्रदेश के अंदर अब तक हम 43 लाख गरीबों को ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में आवास उपलब्ध करवा चुके हैं।
Special desk, news plus.
ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहिए news plus. News plus 24x7 channel को सब्सक्राइब करें। अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाएं।